मार्केट गिर रही है, आपके सारे शेयर्स में नुकसान हो रहा है, क्या करें, कौन सा Stock रखें और कौन सा निकाल दें और कब? कोई भी अच्छा पोर्टफोलियो मैनेजर या फाइनेंशियल एडवाइजर आपको 20 से तीस हज़ार रुपये तो ले ही लेगा। तो जो बड़े निवेशक हैं 25-50 लाख वाले, वो तो इनकी सर्विसेज ले लेंगे, बट जो 2-4 लाख वाले छोटे investor है वो कहाँ जाएं? और जो टिप एडवाइजरी देने वाले हैं वो तो टिप दे के निकल लेते हैं, तो वो क्या आपका पोर्टफोलियो मैनेज करेंगे। तो 10-15 मिनट निकालो, इस वीडियो को ध्यान से देखो। तो अगर सच में 20 मिनट भी नहीं है तुम्हारे पास लाइफ में ध्यान से पढ़ने के लिए, तो छोड़ो यूट्यूब यार, तुम नेटफ्लिक्स और प्राइम देखो और क्रिकेट ही देखो दिन भर। तो चलिए सीधा मुद्दे पर आते हैं। सबसे पहले क्या चेक करना है? सबसे पहला काम, जो हमारा ब्रॉडर फैक्टर है मार्केट को, वो कितना गिरा है या नहीं गिरा है, इसको समझो। उसके बाद स्टॉक्स पे आएंगे। तो अगर मार्केट अभी आपका 4 से 5% गिरा है तो घबराने की बात नहीं है। मार्केट में जितने भी नॉइस है उसको फिल्टर करो, मत सुनो, दिमाग मत लगाओ, होल्ड your portfolio बढ़ जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। 4-5% तक कोई घबराने की बात नहीं। बस एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि जब nifty टॉप पर थी तो nifty का पीई रेशियो क्या था। अगर nifty का पीई 27 या उससे ज़्यादा था तो मार्केट में बड़ा करेक्शन आ सकता है, यानी कि 12 से 15% का करेक्शन आ सकता है। उस सिचुएशन में आपको निकलना चाहिए। कब निकलेंगे, कौन सा Stock रखेंगे, कौन सा बेचेंगे, ये मैं आगे बताऊंगा। इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा, पहले मैक्रो फैक्टर समझते हैं। दूसरी बात, अगर ये मानते हैं कि एक्चुअल में nifty का पीई 27-28 के आसपास था और फिर मार्केट गिरी, तो क्या करें? इस सिचुएशन में आप 4 या 5% तक चेक कर लें होल्ड करके। उसके बाद कोशिश ये करनी चाहिए कि अपने पोर्टफोलियो का कम से कम 25% या ज़्यादा से ज़्यादा 50% आप निकाल दें। इस तरह की सिचुएशन में जहां nifty ओवर वैल्यूड हुई और फिर गिरी, तो कम से कम 12 से 15% के करेक्शन की संभावना रहती है। कई केसेस में हमने 25% तक का करेक्शन भी देखा है, बट उससे ज़्यादा बड़ा करेक्शन मैंने नहीं देखा है। हाँ, तीसरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जहां पे वर्ल्ड इकोनॉमिक कंडीशन खराब है तो उस सिचुएशन में भी मार्केट बड़ा गिर सकती है। यानी कि पहले ओवर वैल्यूड हुई और उस टाइम में पूरे वर्ल्ड में economic situation, macro economic situation खराब हो रही है, जैसे 2008 में हुआ था बुल रन के बाद पता चलता है कि मार्केट में यही यही चीज़ प्रॉब्लम थी। तो उस सिचुएशन में मार्केट 25% से ज़्यादा गिर सकती है। तो अगर इकोनॉमी, वर्ल्ड इकोनॉमी में प्रॉब्लम है तो उस टाइम में अगर मार्केट क्रैश होती है तो आपको पोर्टफोलियो का पूरा 100% मार्केट से बेच देना चाहिए।
क्योंकि मार्केट 25 से ज़्यादा यानी कि 50 परसेंट तक भी गिर सकती है। कैसे चेक करेंगे कि वर्ल्ड इकोनॉमी में प्रॉब्लम चल रही है और मार्केट गिर सकती है? इसके लिए दो तीन पैरामीटर होते हैं। एक तो रिसेशन इंडिकेटर होता है, मैं बहुत ज़्यादा उस पर रिलाई नहीं करता हूँ। You should check one indicator that is called leading economic index या कोइंसिडेंटल इकोनॉमिक इंडेक्स, जो कि कॉन्फ्रेंस बोर्ड डेवलप करता है। और आपको चेक करनी चाहिए वर्ल्ड की टॉप तीन इकोनॉमी का कम से कम, जैसे यूएसए, जर्मनी, जापान। ये पुरानी हो गई, डेवलपिंग में चाइना है जो कि डेवलप्ड ही है एक तरह से, चौथा ये हो गया। पांचवा इंडिया का, ठीक है, बट कम से कम ये तीन इकोनॉमी अगर सही है या पांच में से अगर तीन भी खराब है तो वर्ल्ड इकोनॉमी में तगड़ा झटका लग सकता है। सो, आपको चेक करना चाहिए एल ई आई या सी ई आई। ये यूएसए का एल ई आई और सी ई आई है। अगर आप देखेंगे 2008 रिसेशन से पहले एल ई आई ने आपको 2006 में, यानी कि लगभग डेढ़ साल पहले से इंडिकेशन देना चालू कर दिया था कि मार्केट में प्रॉब्लम होने वाली है। एंड then 2008 में मार्केट क्रैश कर गई। अभी सिचुएशन ऑलमोस्ट सेम है। यहाँ भी देखेंगे एल ई आई ने आपके ग्लोबल रिसेशन से, सॉरी ये कोविड से पहले करेक्शन देना चालू कर दिया था। अभी एल ई आई काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है, यानी कि there is something deeper inside cooking in US economy. Maybe elections के बाद आपको कुछ वहाँ बड़ा बम फटे। तो यहाँ पे इकोनॉमिक कंडीशन यूएसए की सही नहीं है, एल ई आई बहुत तेज़ी से गिर रहा है, बट जो कोइंसिडेंशियल इकोनॉमिक इंडेक्स है ये आपको सही से नहीं बता रहा है। तो चलिए एक बार जर्मनी का भी देख लेते हैं। तो ये जर्मनी का है। अब जर्मनी में अगर हम देखें तो ऑब्वियसली जर्मनी में भी रिसेंटली हमारा एल ई आई धड़ाम से गिरा है, बट सी ई आई पे भी इम्पैक्ट देखने को नहीं मिला है। तो यहाँ भी हालात नाजुक हैं। देखिए जो कोइंसिडेंशियल इकोनॉमिक इंडेक्स है जैसे जीडीपी, ये जनरली एडवांस में नहीं गिरता है। एडवांस के जो इंडिकेटर होते हैं जो आपकी इकोनॉमी के बारे में पहले से बता देते हैं कि चीज़ें ख़राब हो रही हैं, ठीक है, तो आपको आइडिया लगने लग जाता है कि हाँ आने वाला समय ख़राब होगा। तो कुछ इंडिकेटर एडवांस में बताते हैं, उनको हम लीडिंग इंडिकेटर बोलते हैं, फिर कोइंसिडेंशियल होता है और फिर लैगिंग होता है। जैसे अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा है वो लैगिंग है, क्योंकि अगर गवर्नमेंट चेंज भी करती है कुछ पॉलिसी में तो अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा सुधरने में दो तीन महीने लगेंगे। बट कुछ इंडिकेटर ऐसे हैं जो लीडिंग है, ठीक है, जैसे कि average weekly hours worked by labour, ठीक है, तो आपको एडवांस में बताता है अगर लेबर मार्केट खराब है तो वो लीडिंग है। Stock market लीडिंग है, ये काफ़ी पहले तुरंत एडवांस एक दिन में मार्केट की सिचुएशन बताता है, इकोनॉमी की सिचुएशन बताता है। तो लीडिंग डेटा अगर खराब हो रहा है तो कोइंसिडेंशियल में आपको दिखाई देगा, तुरंत नहीं दिखाएगा बट बाद में दिखाई देगा, और फिर ऐसा <laughs> दिखाई देगा जहां पे संभलना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो चलिए एक बार अब जापान का भी देखते हैं। ये वर्ल्ड की टॉप थ्री इकोनॉमी है बाय जीडीपी, और अगर तीनों ही गड़बड़ होंगी तो सच में चिंताजनक बात होगी। तो ये हमारा जापान का डेटा है। तो जापान का अगर हम चेक करें तो लीडिंग इकोनॉमिक इंडेक्स डाउन है, साथ में कोइंसिडेंशियल भी डाउन ही चल रहा है, यानी कि यहाँ की मार्केट ने शो करना चालू कर दिया है कि जापान में थोड़ा सा इकोनॉमिक स्लो डाउन है या कंसोलिडेशन है। बट यूके सॉरी यूएसए और जर्मनी में अभी कोइंसिडेंशियल रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है। तो वहाँ दोनों एक तरह से तीनों इकोनॉमी के लीडिंग खराब हैं, दो इकोनॉमी कोइंसिडेंशियल अभी रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है, यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर रहा है। हाउ अबाउट इंडिया? तो इंडिया का सर्च करने का टास्क मैं आप पे देता हूँ, चाइना का सर्च करने का टास्क मैं आप पे देता हूँ। आप चेक करो कॉन्फ्रेंस बोर्ड की वेबसाइट पे और मेरे को कमेंट बॉक्स में बताओ कि इंडिया के क्या हालात दिख रहे हैं। और अगर मार्केट सही में सच में 25% गिर गया तो क्या करें? उस सिचुएशन में जितना भी पास कैश है उसका 70% आप share market में लगा दो। 25% बहुत बड़ा करेक्शन होता है, बहुत फायदा होगा, बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा। और अगर 50% गिरता है तो जितना भी कैश है उसका सारा 100% मार्केट में लगा दो। 50% बहुत रेयरली मार्केट में गिरती है, लेकिन आप खरीदेंगे तभी जब रिकवरी होगी मार्केट में, ठीक है। 50% गिरने के बाद थोड़ा सा रिकवरी होगी तभी डालेंगे, गिरते हुए मार्केट में पैसा नहीं लगाएंगे। हाँ, एक चीज बहुत जबरदस्त है, इस टाइम में अगर आपको मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी मिले, जहां पे आपको कोई ब्रोकर 80% 90% तक की मार्जिन फैसिलिटी दे दे, तो आपके पास अगर 5 लाख हैं तो आप 25 लाख का इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। मतलब मजा आ जाएगा कि 50% करेक्शन के बाद मेरे को मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी मिलती है, मैं 5 लाख से 25 लाख का माल खरीदता हूँ, और फिर जब मार्केट वापस से 50% बढ़ जाती है, क्योंकि 50% बढ़ने का मतलब 100% ग्रोथ, तो आप सोचो क्या रिटर्न जबरदस्त मिलेगा। तो आपको ऐसा स्टॉक ब्रोकर चाहिए जो आपको बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट पे बढ़िया मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी दे। M Stock has completed 2 years and added 15 lakh plus happy users in quick span of time. 15 lakh बड़ा यूजर बेस है भाई, ट्रेडर्स कम्युनिटी को सच में पसंद आ रहा है, तो कुछ तो बात होगी। एम स्टॉक के क्लाइंट ने 145 करोड़ की ब्रोकरेज एक साल में बचाई है, अठारह करोड़ की margin trading facility already enjoy कर रहे हैं। लोग अब समझदार हो रहे हैं, तो आप क्यों पीछे रह गए भाई? M Stock is India's true no brokerage platform. They have zero, absolute zero brokerage on all segments, चाहे Delivery हो, Intraday, फ्यूचर ऑप्शन, किसी पे भी आप कोई भी ट्रेड करें, कोई ब्रोकरेज नहीं है। आप सैंपल कॉन्ट्रैक्ट नोट देखो एम स्टॉक की वेबसाइट पे।
और अगर आप स्विंग ट्रेडर हो तो क्यों ना मार्जिन ट्रेडिंग का फ़ायदा उठाओ। और ब्रोकर जहां 12% इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, वहीं M stock 6.99% चार्ज करता है। And all this amazing zero brokerage plan for life in just 999 and there is no hidden charges. और 999 दे करके एडिशनली एएमसी भी लाइफ टाइम के लिए फ्री हो जाती है, जहां और ब्रोकर 300-400 रुपया साल का मांग लेते हैं एएमसी का। They give you world class mobile app and browser based trading facility. आप ट्रैवल करते वक्त, ऑफिस में, कॉलेज में, घर पर काम करते हुए, कहीं से भी सिर्फ एक क्लिक ट्रेडिंग में, एक क्लिक ट्रेडिंग में आप सेकेंड्स में ट्रेडिंग कर सकते हैं। App has voice search, pre design basket, technical analysis का चार्ट, फंडामेंटल डेटा, बहुत हेल्पफुल है ट्रेडर के लिए। Also check out mutual fund segment, it is very easy to screen and filter good mutual fund. Mirae Asset is a 15 year old company जो अभी 606 बिलियन डॉलर का फंड मैनेज करती है। Mirae Asset Capital Market India Private Limited is a registered company with SEBI, NSE, BSE in India. So open your trading account, demat account with M Stock today. खुद ट्राई करके देखो यार, अपनी अकल लगाओ, एम स्टॉक पे आओ और हजारों बचाओ ब्रोकरेज, टैक्सेस और इंटरेस्ट में भी। So I am giving link into description below, check it out, give me your feedback in comment after you use M Stock. अब अगला जो मेन मुद्दा है, सवाल है कि भाई जो मेरे पास स्टॉक पड़ा हुआ है उसको निकालूं कि रखूं, ये बताओ कब निकालूं। देखो इजी तरीका पहले बता देता हूं, ठीक है, डिफिकल्ट तरीका पता नहीं मानोगे नहीं मानोगे। इजी तरीका ये है कि अगर आपका स्टॉक 200 ईएमए के नीचे है, मैं आपको एग्जांपल देता हूं जैसे टाटा मोटर्स का, इसका स्टॉक 200 ईएमए के नीचे है, तो अगर 200 ईएमए या एसएमए ले लो, सिंपल मूविंग एवरेज, उसके नीचे है तो आपको एक बार ही पोर्टफोलियो से उस स्टॉक को हटा देना चाहिए। दोबारा जब वो 200 ई एसएमए के ऊपर आएगा तब आप इसमें री एंट्री कर सकते हैं। ध्यान रखना, थोड़े फंडामेंटल्स पे भी नजर रखनी होगी। फंडामेंटल्स में क्या देखना है ये बताऊंगा, ठीक है। और पूरा स्टॉक निकाल दें। अगर आपका अभी जो स्टॉक है वो 50 एसएमए से, सिंपल मूविंग एवरेज से नीचे है, तो 50% ऑफ द क्वांटिटी निकाल दें। यानी कि आपने अगर 200 स्टॉक खरीदे हुए हैं तो 100 निकाल दे, अगर 50 एसएमए के नीचे है तो। री एंट्री का नियम वही है, 50 एसएमए से दोबारा ऊपर गया तो आप फिर से और फिर से खरीद सकते हैं, बट फिलहाल खाली कर दें। और ये 50 से एसएमए से प्राइस नीचे गया, आपने 50% बेच दिया और उसके बाद 200 एसएमए से भी नीचे चल गया तो जो रिमेनिंग है वो भी निकाल दें। री एंट्री 100% की होगी, पूरा खरीद सकते हैं जब 200 एसएमए से ऊपर आ जाए, या गोल्डन क्रॉस ओवर दे 200 और 50 का, दोनों में से कोई भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ये एंट्री का बढ़िया तरीका है। जो लोग फंडामेंटली, अ, ध्यान रखते हैं स्टॉक्स का, वैल्यूएशन का, परफॉर्मेंस का, वो क्या चेक करें।
स्टॉक्स को रखने के लिए या निकालने के लिए। सबसे पहले उन सेक्टर्स के स्टॉक को निकालें जो इंडस्ट्री या सेक्टर खराब है, जो काफी गिरा हुआ है। जैसे मार्केट चार परसेंट गिरी है, वो आठ परसेंट गिरा हुआ है, ठीक है, छह परसेंट गिरा हुआ है या काफी टाइम से गिरता हुआ चला आ रहा है, तो उन सेक्टर्स के स्टॉक्स को खाली कर दे। कभी उन सेक्टर्स में प्रॉब्लम है इंडियन इकोनॉमी में। मिड कैप या लार्ज कैप का फिफ्टी परसेंट पोर्टफोलियो खाली कर सकते हैं इस स्टेज पे, क्योंकि मिड कैप या लार्ज जो सॉरी मिड कैप या स्मॉल कैप का, I am sorry, mid cap या स्मॉल कैप का फिफ्टी परसेंट आप खाली कर दें, क्योंकि इनका बेटा ज़्यादा होता है, ये ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं मार्केट से। और nifty अगर चार परसेंट गिरती है तो ये छः परसेंट गिरते हैं, ठीक है, या सात परसेंट गिर जाते हैं। nifty दस परसेंट गिरती है तो ये पंद्रह परसेंट गिर जाते हैं या बीस परसेंट गिर जाते हैं। तो बहुत सेंसिटिव होते हैं मिड कैप और स्मॉल कैप। इसी तरह से nifty अगर पाँच परसेंट बढ़ती है तो ये सात आठ परसेंट बढ़ जाते हैं, nifty से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इनको मार्केट करेक्शन के टाइम में थोड़ा सा एक बार की खाली कर देना चाहिए, स्मॉल कैप और मिड कैप को पोर्टफोलियो से हटा देना चाहिए। अब रही बात, अगर आपके पास पोर्टफोलियो में ब्लू चिप या लार्ज कैप कंपनी है तो क्या करें? उस सिचुएशन में कंपनी का सबसे पहले फाइनेंशियल हेल्थ चेक करें। अगर फाइनेंशियली हेल्दी है कंपनी तो आप उसको रखिए, जब तक रखना रखिए। अगर आपका मन नहीं है कि मैं बेच के खाली करूं, बाद में खरीदूंगा, मैं होल्ड करना चाहता हूं, तो होल्ड कर लो, क्योंकि फाइनेंशियली हेल्दी है कंपनी तो लॉन्ग टर्म में वो ग्रो करेगी। अभी शॉर्ट टर्म में प्रॉब्लम है, दो चार महीने हो सकता है नीचे रहे, तो फाइनेंशियल हेल्थ अच्छा है तो आप होल्ड कर सकते हैं। फाइनेंशियल हेल्थ को चेक करने के लिए आपको यूज करना चाहिए बहुत ही दो तीन सिंपल से रेशियो हैं, जैसे कि डेट इक्विटी रेशियो, लोन लगातार बढ़ना नहीं चाहिए कंपनी में और डेट इक्विटी रेशियो दो से कम हो, अगर एक से कम है तो और बेटर है, but loan quarter on quarter और बढ़ना नहीं चाहिए। Current ratio should be more than one, और अगर करंट रेशियो एक से कम हो रहा है आने वाले टाइम में तो this is not a good sign. और हो सकता है डेट इक्विटी रेशियो ना बढ़े, बट करंट रेशियो कम होना भी गलत है, एक से अगर नीचे आ रहा है, घट रहा है तो वो भी सही नहीं है, ठीक है। हर जगह आप चेक कर सकते हैं इसको, आप मनी कंट्रोल डॉट कॉम पे, स्क्रीनर डॉट इन पे, आप कई जगह बहुत सारी वेबसाइट है जहां पे आप इसको चेक कर सकते हैं। इसके बाद रही बात कि फाइनेंशियल हेल्थ चेक करने के बाद आप प्रॉफिटेबिलिटी भी चेक कर सकते हैं, बट ये खासकर इस तरह के सिचुएशन में मार्केट जहां करेक्ट हो रहा है, पोर्टफोलियो गिर रहा है, या मार्केट रिलेटेड नहीं होता, ये बेसिकली बिजनेस रिलेटेड ज्यादा होता है। तो अगर कंपनी का एक्चुअल में सेल्स ग्रोथ में स्लो डाउन है तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता है नेट प्रॉफिट मार्जिन। ये एक बहुत पावरफुल रेशियो है एनपीएम। अगर एनपीएम घट रहा है मार्जिन कंपनी का तो this is something really bad, क्योंकि कम प्रॉफिट पे अगर कंपनी को बेचना पड़ रहा है तो इन्वायरमेंट बहुत कॉम्पिटिटिव है या डिमांड बहुत कम है मार्केट में, लोग खरीद नहीं रहे हैं, ये सबसे क्रूशियल सिग्नल है। तो एनपीएम अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर कम हो रहा है तो ऐसी कंपनी को थोड़ा सा अवॉइड करें, एग्जिट करें इस तरह की कंपनी से।
Year on year quarterly sales में भी अगर गिरावट है तो वो भी आप कंसिडर कर सकते हैं। तो, तो बंधु, बहुत ज़्यादा बिना चिक चिक के मैंने आपको सिंपल तरीके बता दिए, आपको अपने स्टॉक्स के साथ क्या करना है, रखना है, निकालना है, कब निकालना है, कब नहीं निकालना है, कब मान लें कि मार्केट खराब हो रही है, ठीक है, कब माने कि मार्केट बहुत ज़्यादा खराब हो रही है, सारा कुछ एक वीडियो में निचोड़ करके दे दिया। सी इट्स बिन 14 इयर्स, लंबा समय है, हजारों स्टूडेंट्स पढ़ाए हैं, प्रूवन रिकॉर्ड है, 2000 के 20 वाला पढ़ के पढ़ाने वाला बंदा नहीं हूँ मैं। तो अगर आपको सच में सीखना है, ठीक है, एजुकेशन की वैल्यू है, तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, ज्ञान बांटने से बढ़ता है। और अगर आप stock market का कोर्स करना चाहते हैं तो आपके पास ऑप्शन है वीडियो रिकॉर्डेड कोर्स का, आप pravin khetan dot com visit कर सकते हैं, या फिर मेरे से लाइव क्लासेस लेनी है और मेंटरशिप चाहिए मेरे से तो आप Pravin Khetan dot com visit कर सकते हैं। और साथ में मैं ये जरूर बोलूँगा कि एम स्टॉक को ट्राई करें, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, बहुत अच्छी फैसिलिटी है इनके पास। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye.
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.